जैसा कि बारिश का मौसम स्टार्ट हो गया है और बारिश के मौसम में पकौड़े खाने का बहुत मन करता है, चाय और पकौड़े मिल जाएँ तो फिर बात ही क्या। तो यहाँ आज मैं बनाने जा रही हूँ अरबी के पत्ते के पकौड़े या पतौड़े, जो भी आप बोलते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और आपका ये खाने से गला बिल्कुल भी नहीं काटेगा, जैसे कहते हैं गले में कुछ काट रहा है। अगर आप मेरे बताए हुए कुछ टिप्स फॉलो करेंगे तो आपके पकौड़े जो हैं बहुत ही परफेक्ट बन के तैयार। तो यहाँ मैंने अरबी के पत्ते लिए हुए हैं। देखिए इस तरीके से छोटे छोटे पत्ते लिए हैं और आपको छोटे पत्ते ही लेने हैं। बड़े पत्ते से क्या होता है, गला काटेगा, आपके गले में दर्द होएगा। तो ये देखिए पीछे की जो डंडी है इस तरीके से हटाना है और ये देखिए बीच तरीके में इस तरीके से यहाँ पे निकाल लेंगे। सारे पत्तों को इसी तरीके से हमें साफ़ करना है और अच्छे से धो लेना है। तो मैंने पत्तों को पहले से ही धो लिया है और ये सारे देखिए मैंने यहाँ पे इस तरीके से पीछे से डंडी पूरी हटा ली है। ये देखिए इस तरीके से आपको सारे पत्तों को पहले साफ़ करके डंडी हटा लेनी है। थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन ये करना ज़रूरी है। अब यहाँ पे मैंने एक कच्चा आम लिया हुआ है। यहाँ पे तीन से चार मैंने हरी मिर्च, एक पूरा लहसुन लिया हुआ है, आधा इंच अदरक लिया हुआ है और कुछ छः से सात मैंने यहाँ पे साबुत लाल मिर्च। ये कड़वा बिल्कुल भी नहीं होगा। एक बड़ा चम्मच यहाँ पे ज़ीरा लिया है मैंने और हाफ़ चम्मच लिया है काले मिर्च। तो ये बिल्कुल भी कड़वा नहीं होगा, आप इसी तरह से बनाइएगा। तो ये सारी चीज़ों को हम मिक्सी में डाल देंगे और इसमें हम जीरा भी डाल देंगे और काली मिर्च को भी डाल देंगे। तो यहाँ मैं काली मिर्च को भी डाल दे रही हूँ और थोड़ा सा पानी डाल के इसका एकदम फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ मैंने एकदम फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे मैंने बेसन लिया है एक कप। आप जिस क्वांटिटी में बना रहे हैं उस हिसाब से अपना बैटर तैयार करें। आधा कप इसमें मैं चावल का आटा ले रही हूँ। एक कप मैंने बेसन लिया है तो आधा कप इसमें मैं चावल का आटा ले रही हूँ। आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और इसमें डेढ़ चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। नमक इसमें थोड़ा ज़्यादा जाएगा क्योंकि हम इसमें कच्चा आम का यूज़ कर रहे हैं। कच्चा आम खट्टा होता है तो उसी हिसाब से नमक डालेंगे। और ये जो पिसा हुआ मसाला है सारा डाल दिया मैंने और इसको अब अच्छे से मिक्स करेंगे। तो बैटर देखिए यहाँ पे जो है अभी टाइट है तो थोड़ा सा पानी इसमें डालेंगे। तो जो मिक्सी के जार में मसाला पीसा था वो सारा हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। तो यहाँ पे हमें देखिए ये थिक पेस्ट तैयार करना है। तो यहाँ मैं देखिए एकदम थिक पेस्ट तैयार कर रही हूँ। तो अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसी तरीके का हमें थिक पेस्ट तैयार करना है, पतला नहीं करना है, नहीं तो आपके जो पकौड़े हैं वो सही नहीं बनेंगे। अब यहाँ पे देखिए अरबी के पत्ते को हमें यहाँ पे इस तरीके से उल्टा रखना है। उल्टे पे ही हमें इस तरीके से जो बैटर है वो लगाना है। तो ये देखिए इस तरीके से थोड़ा थोड़ा बैटर हम सारी तरफ लगाते जाएंगे और ऊपर जो है इसके ऊपर पत्ते रखते जाएंगे। तो ये आपको करते जाना है, जितना मोटा आप, जितनी लेयर्स आप चाहते हैं कि आपके पकौड़े में आए तो उसी हिसाब से आपको यहाँ पे लेयर्स को मेंटेन करना है। तो बस यहाँ पे मैं देखिए पत्ते जो है लगाती जा रही हूँ। तो इसी तरीके से आपको सारे जो पत्तों पे लगाते जाना है यहाँ पे और पत्तों को हमें यहाँ पे उल्टा रखना है, इस बात का ध्यान रखना है, पत्तों को यहाँ पे उल्टा रखना है।
तो यहाँ पे फटाफट लगा के देखिए इसको तैयार कर लेते हैं। मैं थोड़ा इसका मोटा बनाऊंगी ताकि ये इसमें लेयर्स जो हैं बहुत ज़्यादा आए और सारे पत्तों को आपको इसी तरीके से तैयार करना है। तो जितने आपके बन जाए और इसको आप बना के रख भी सकते हैं, स्टोर भी कर सकते हैं। आगे मैं बताऊंगी कि आप कैसे इसको स्टोर कर सकते हैं। तो वीडियो को आप एंड तक देखें, बिल्कुल मिस भी ना करें, क्योंकि अगर आप कुछ भी मिस कर देंगे तो आपके पकौड़े जो हैं वो ख़राब हो जाएंगे। तो आपको वीडियो को पूरा देखना है और ये ध्यान रखना है पत्ते आपने छोटे-छोटे लेने हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं सारे पत्ते यहाँ पे लगाती जा रही हूँ। फैला के लगाना है चारों तरफ इस तरीके से। बहुत जल्दी ये पकौड़े बन के तैयार होते हैं। तो यहाँ पे बस ये देखिए इस तरीके से मैं फटाफट से बनाती जा रही हूँ और आप इसको बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं काफ़ी दिन तक। तो यहाँ देखिए बस तैयार ही है ये। मैं आपको वीडियो बिल्कुल भी यहाँ पे कट नहीं कर रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि इसको किस तरीके से बनाना है। तो कुछ भी पार्ट मिस मत करिएगा। यहाँ पे देखिए साइड से मैंने मोड़ दिया है और नीचे की साइड से भी इसको मोड़ लेना है ताकि ये साइड से खुले नहीं जब इसको हम आगे बनाएं। तो यहाँ देखिए इस तरीके से इसको टाइट फोल्ड करना है और बैटर इस तरीके से आगे की साइड लगाते जाना है। तो यहाँ बस देखिए इस तरीके से मैं इसको टाइट फोल्ड करती जा रही हूँ और जो ये बैटर है बेसन का उसको लगाती जा रही हूँ ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। तो यहाँ देखिए ये अच्छे से रोल हो चुका है बहुत बढ़िया तरीके से और जो बेसन का बैटर है ये इसके ऊपर हम लगा लेंगे थोड़ा-थोड़ा, बहुत ज़्यादा भर के नहीं लगाना है, नहीं तो बेसन का ही स्वाद आएगा इसमें। तो बस देखिए इस तरीके से मैं लगाती जा रही हूँ और इस साइड्स के जो कॉर्नर है इसमें भी थोड़ा सा हम लगा लेंगे ताकि ये खुले नहीं। तो ये आपको श्योर कर लेना है कि अच्छे से टाइट से बंध गया हो और ऊपर से फिर बनने के बाद इसमें बैटर लगा लेंगे। तो इसी तरीके से देखिए मैंने यहाँ पे चार बना के तैयार किए हैं। तो चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। यहाँ पतीला मैंने एक रखा हुआ है और ये देखिए इसमें पानी उबल रहा है। तो और इसको स्टीम करूँगी। बर्तन में मैंने पहले तेल लगा दिया था और अब इसको स्टीम करने के लिए 10 मिनट के लिए मैं इसको मीडियम टू हाई फ्लेम के बीच में रखूँगी। और जैसे ही ये स्टीम हो जाएगा तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। तो इसको निकाल के अब मैं ये देखिए थाली हटा लूँगी और उसको एकदम ठंडा कर लेंगे, बिल्कुल ठंडा कर लेना है। उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। ये देखिए इस साइड से भी, सारे साइड से मैं आपको दिखा रही हूँ, अच्छे से स्टीम हो चुका है। और ये यहाँ पे देखिए इस तरीके से ठंडा होने के बाद ही आपको इस तरीके से उलट पलट कर देना है ताकि सारे साइड से ये सूख जाए अच्छे तरीके से। तो एक पीस मैं आपको यहाँ पे कट करके दिखा रही हूँ कि कैसे लेयर्स आए हैं। तो यहाँ पे चलिए दिखाती हूँ आपको। तो यहाँ पे देखिए एक पीस को कट कर लेते हैं। आप मोटे या पतले कैसे भी साइज़ में इसको कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं कट करके अभी आपको दिखा रही हूँ यहाँ पे।
ये देखिए कितने सारे लेयर्स आए हैं इसमें और बहुत ही बढ़िया ये बनके तैयार होने वाला है। तो यहाँ पे देखिए मैं और भी कट करके तैयार कर लेती हूँ। दो पीस को मैं यहाँ पे रख दूँगी, दो तीन पीस को, क्योंकि अभी ज़रूरत नहीं है। मैंने बताया था आपको स्टोर करके रख सकते हैं। तो आप इसको काफ़ी दिन स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं, दस से पंद्रह दिन इसको स्टोर कर सकते हैं, ख़राब नहीं होगा फ्रिज में। बस स्टीम करके रख लें और जब भी आपका मन करे इसको हल्का सा फ्राई कर लें। तो ये देखिए इस तरीके से यहाँ मैंने सारे कट कर लिए। पैन में मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ, मैं इसको फ्राई नहीं करूँगी, इसको हल्का सा बस सेकूँगी। तो बस यहाँ पे मैंने सरसों का तेल डाल दिया, गर्म हो गया है। तो बस एक एक करके यहाँ पे रख देंगे और इसको लो मीडियम फ्लेम के बीच में ही अच्छा सा एक कलर आने तक हम आ, फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे बस देखिए यहाँ मैंने रख दिया है और इसको पलट लेते हैं। तो पलटने के बाद देखिए कितना अच्छा इसमें कलर आ रहा है। अच्छा सा एक कलर आ जाए तब तक इसको आप सेक लें। चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ डीप फ्राई डीप फ्राई जो है प्रेफर नहीं करती हूँ। और ये इस तरीके से बनाएंगे तो वो सही भी रहेगा हमारे हेल्थ के लिए। तो बस जब भी आपका मन करे तो इस तरीके से आप फटाफट से सेक लें इसको। और ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है, लेयर्स देखिए इसके सिक्के कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो इस बारिश के मौसम में गोभी आलू के पकौड़े को छोड़ के आप ये पकौड़े बनाएं। अगर आपको रेसिपी अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट बॉक्स में मेरे को ज़रूर लिख के बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Thank you.